हेलो दोस्तों, मैं विनीता और मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं काजू मिल्क केक। बहुत टेस्टी लगता है खाने में और झटपट बन के तैयार हो जाता है। बिना मेहनत के फटाफट से बनने वाली मिठाई है और स्वाद में ये बहुत ही अमेजिंग है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है देखने में ही, ज़रूर आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। तो फटाफट से इस रेसिपी को देखिए और इसको बना डालिए। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले, जैसा कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने ये एक कटोरी काजू लिए हैं और ये दो मिल्क पाउडर के पाउच लिए हैं। ईजिली आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप पे या दूध की दुकान पे मिल जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, काजू का पाउडर बनाएंगे। आप चाहें तो टुकड़ा भी ले सकते हैं, मैंने साबुत वाला लिया है, मेरे पास टुकड़ा इस टाइम नहीं था। और इस तरह से मिक्सी में इसको पीस लेंगे। तो बस आपको कुछ नहीं करना, मिक्सी को पल्स पे करके आपको चलाना है और आपका बिल्कुल बढ़िया सा पाउडर बन जाएगा। चाहे तो आप इसको एक बार छान सकते हैं, ताकि कोई अगर मोटा चंक्स इसमें रह गया होगा तो वो ऊपर आ जाए और आप उसको दोबारा से पीस सकते हैं। तो मैं चलिए इसको एक बार छान लेती हूँ। चाहे तो आटा छानने वाली छन्नी में भी छान सकते हैं। बस काजू का पाउडर बनाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि कंटिन्यूस आपको मिक्सी को चला के नहीं रखना, नहीं तो क्या होगा, हमारा जो जार है वो गर्म हो जाएगा और फिर जो नट्स हम पाउडर बनाते हैं ना, गर्म होने की वजह से क्या होगा, उसमें से फैट निकलने लग जाएगी, मतलब उसका जो चिकनापन है वो छूटने लग जाएगा और फिर आप फाइन पाउडर नहीं बना पाएंगे। तो देखिए मैंने छान लिया है इसको और नीचे एकदम बढ़िया वाला पाउडर निकल के तैयार हो गया है। और जो ये टुकड़े थोड़े से रह गए ना, इसको हम दोबारा से छान लेंगे। और फिर भी अगर थोड़े बहुत ऊपर कुछ बच जाए तो उसको आप किसी और रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं, या फिर खीर वगैरह बना रहे हैं उसमें डाल सकते हैं। बहुत गाढ़ी बन जाएगी आपकी खीर, या कोई सब्ज़ी जो आप ग्रेवी वाली बना रहे हैं उसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो काजू का पाउडर हमारा बन गया है। इस पाउडर को आप लंबे टाइम तक स्टोर भी कर सकते हैं। बस आप एयर टाइट डब्बे में भर के उसको फ्रिज में रख दें। पाउडर बनाने के बाद इन सभी चीज़ों को हमें क्या करना है, दूध के साथ घोल लेना है। दूध आपको रूम टेम्परेचर का लेना है। आधी कटोरी से एक कटोरी दूध आप डाल सकते हैं और इस तरह का घोल बना के अब इसको कढ़ाई के अंदर डालेंगे। इसमें मैंने कुछ धागे केसर के डाल दिए हैं, थोड़ी सी तीन चार हरी इलायची कूट के डाल दी है। फ्रेश इलायची का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे हम पकाएंगे, बहुत जल्दी ये गाढ़ा हो जाएगा। और मिल्क पाउडर जो हमने डाला है ना, बिल्कुल मावा वाला ही काम करेगा। बस मिल्क पाउडर से मिठाई बनाने में क्या होता है, आपको घंटों नहीं लगते मतलब उसको पकाने में, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो टाइम लगता है वो मावा बनने में ही लगता है। तो अगर आप दूध से डायरेक्ट मिठाई बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा आपको टाइम लग जाएगा, समय बहुत ज़्यादा आपका जाएगा। और अगर आप मावा मार्केट से ख़रीदते हैं तो आप सभी को पता है फेस्टिवल टाइम में तो कितना ज़्यादा मिलावट होती है मावा में। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप मिल्क पाउडर यूज़ कर लें।
इससे आपका समय भी बच जाएगा और मिठाई भी आप बढ़िया एकदम प्योर बना सकते हैं। और इस मिठाई को सजाने के लिए मैंने पिस्ता काट ली है। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको पकाना है। हाई फ्लेम पे नहीं पकाएँगे, बहुत जल्दी नहीं तो ये जलने लग जाता है। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये अच्छा खासा गाढ़ा हो जाएगा। और कलर देखिए कितना सुंदर आ गया है केसर डालने की वजह से। थोड़ी सी इलायची मैं यहाँ पे और कूट के डाल दूँगी क्योंकि मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है इलायची का फ्लेवर। और ये देखिए फटाफट से गाढ़ा हो गया है। और इस इस मिठाई का टेक्सचर भी ना बिल्कुल दानेदार मिल्क केक के जैसा आता है क्योंकि जो हम काजू डालते हैं ना उसकी वजह से दानेदार बनती है मिठाई। काजू की जगह फ्रेंड्स आप चाहें तो बादाम के साथ इस मिठाई को बना सकते हैं, मखाने के साथ बना सकते हैं या सभी ड्राई फ्रूट को मिक्स करके भी बनाया जा सकता है। और जो हमने दूध लिया था इसको बनाने के लिए वो हमने रूम टेम्परेचर का ही लिया था मतलब गर्म करके दूध को जो ठंडा हो जाता है वही दूध लिया था। गर्म दूध में अगर हम मिक्सचर बनाएँगे ना तो क्या होगा, गुठलियाँ पड़ जाएँगी। इसलिए दूध आपको रूम टेम्परेचर का ही लेना है। अब इसमें हम थोड़ा सा घी डाल के इसको भूनेंगे और आप बीच बीच में चेक कर सकते हैं, जब इस तरह से गाढ़ा होना शुरू हो जाए ना तो एक दो बार आप थोड़ा सा इसको मिक्सचर को किसी प्लेट में ठंडा करके उसकी गोली जैसी बना के देख लें। अगर गोली सही बन रही है, हाथ पे नहीं चिपक रहा है मतलब हमारा जो मिक्सचर है वो एकदम परफेक्ट है। और साइड साइड से भी इसको साथ के साथ उतारते रहेंगे ताकि ये बिल्कुल जले नहीं कहीं से भी। तो इस तरह से जब गोली बनने लग जाए तो आप गैस को बंद कर दें और सारे मिक्सचर को एक जगह इकट्ठा कर लें। कि, किसी स्टील की चम्मच से आप इसको कुरच के एक जगह कर लें, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। और अब इसको फटाफट से जमाएँगे, इसे हम फटाफट से एक मोल्ड में निकालेंगे। मैंने गोल वाला मोल्ड लिया, आप किसी भी प्लेट में, किसी भी थाली में या जो भी आपके पास बर्फ़ी वगैरह जमाने की ट्रे है उसके अंदर इसको सेट कर सकते हैं। मैंने केक वाला जो राउंड मोल्ड होता है वो लिया है, उससे बहुत अच्छा सा एक शेप मिल जाता है मिठाई को। सारा हम जो मिक्सचर है इसको एक जगह इकट्ठा करके अब इसको सेट कर देंगे। तो सेट करने के लिए आप बटर पेपर लगा सकते हैं, फॉइल पेपर लगा सकते हैं या फिर ऐसे ही आप मोल्ड को घी से ग्रीस कर सकते हैं। नीचे थोड़े से पिस्ता लगा देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऊपर से गार्निश कर दें, नीचे से कर दें या दोनों तरफ से भी आप कर सकते हैं। अभी सारा मिक्सचर डालेंगे इसके अंदर। बहुत अच्छे से सेट हो जाता है और बहुत जल्दी भी हो जाता है। इसको बनने में, इस मिठाई को मैंने आपको पहले भी बताया, ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगता और स्वादिष्ट बहुत बनती है ये। तो अब इसे सेट करने के रख देंगे हम एक से दो घंटे के लिए। और यहाँ पे मिठाई हमारी अच्छे से देखिए सेट हो गई है। मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है, बहुत बढ़िया से जम गई है, एक घंटा भी नहीं लगता, ये बहुत जल्दी जमती है। ऊपर से भी थोड़ा सा आप चाहें तो कोई ड्राई फ्रूट अपना मनपसंद इस पर गार्निश कर दें। मैं थोड़े से पिस्ता की कतरनी लगा रही हूँ।
और अब इसको आप अपने मनपसंद किसी भी शेप में, साइज़ में काट सकते हैं। चाहे तो इसको केक की तरह लंबा लंबा काट लें, चाहे तो इसके बर्फ़ी जैसे आप पीस बना सकते हैं। तो हो गई है हमारी फटाफट से एक मिठाई बनके तैयार। ना तो घंटों हमें इसके लिए मेहनत करनी पड़ी और ना ही बहुत ज़्यादा कुछ आपको लाने की मार्केट से ज़रूरत है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। तो हमारा मिल्क पाउडर और काजू का बहुत अच्छा कलाकंद बनके तैयार हुआ है। अब मैं आपको एक बार इसको कट करके भी दिखा देती हूँ कितने अच्छे इसके पीस निकले हैं। तो ये है मेरी होली की मिठाई, बेसन के लड्डू, साथ में ये काजू का केक। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना सुंदर लग रहा है। तो दोस्तों आप भी एक बार इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।